हाई नमस्ते दोस्तों मैं वैशु वैशु आटलोग में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे एग रोल आपको अगर एक खाना पसंद करते होंगे तो इस तरह से एग रोल बना कर देखिए बिल्कुल फूट स्टॉल में मिलता है वैसे ही बनाएंगे कापी टेस्टी बनता है आप खाते ही रहेंगे इसे तो आइए हम बनाना शुरू करते हैं कुछ वेजिस को पका लेते हैं थोड़ा हरके साथ कच्छा पन निकाल लेते हैं थोड़ा से हम बटर डालेंगे इसमें आप चाहे तो ऑईल भी डाल सकते हैं ग्यास बड़ा रख रहा है आपको इसमें शीमिला मिल्च, हरी मिल्च, पत्तागोबी, गाजर, रासाच को से पापने देंगे इने, हलका हलका ज्यादा नहीं पकाएंगे, काली मिल्च पाउडर डालेंगे थोड़ी सी, आदा चमस्टरी कम, आपको अगर नहीं पसंद आप इसे स्कीप भी कर सकते हैं, थो आजन नमक डालेंगे, शादा नुसार, इस तरह बनाएंगे आप तो बहुती टेस्ती लगेंगी ए जाहे तो इसमें और मसाले आड़ कर सकते हैं, लाल मेज पाउडर अगरें, तर मैं इसमें नहीं डालूंगी, तो हम अजी सब्या भूण चुकी है, दो मिनिट भी नहीं लगे इसे, फ्लेम हाई रखे थे, तो हम बन कर देंगे जासको, तो आरिया हम अपने नेक्स प्रोसस के तरफ बढ़ते हैं, तो यहाँ पर मैंने दो-तीन रोटिया बना लिये हैं, तो यहाँ पर दो अंडे लिये हैं, अंडे को फेट लेते हैं, चाहे तो एक भी ले सकते हैं, अंडे को पहले अच्छे से धो लीजेगा, अम इने खेट लेंगे, अंडों को अच्छे से खेट अच्छा फूला फूला बनता है तो अंडे को फेट लिए है तो आईए हम बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम ऑईल डालेंगी थोड़ा सा तो हमारा ऑईल गरम हो चुका है इसमें डालेंगे अंडा इस तरह से इसमें डालेंगे थोड़ी नमक मिर्च जान रहे नमक कम डाले हैं हमने सबजे में भी डाले है अभी हमें इसमें डालेंगे चपाती इस तरह से थोड़ा प्रेस्ट करेंगे आप चाहे तो इसके जगव पराठा भी ले सकते हैं खस्ता पराठा या लच्छा पराठा इसके साथ भी अच्छे लगता है खास्तोर तो यह चपाती मैदे की बनती है पर हेल्थ के लिए मैं गेहू के आटे के यूज कर रही हूँ ग्रेव के आटे में बहुत ही प्रोटीन होते हैं अच्छा है सेथ के लिए अपने हम इसे पलट देंगे इस तरह से अच्छे से पकाएंगे कच्छा नहीं रहना चाहिए और एक बारा यह पका लेंगे देखिए चापाती कितनी अच्छी दिख रही है अच्छी आ रही इसकी हम इसे निकाल लेंगे अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी मियोंगी इस तरह से अच्छी तोमेटर सॉस स्प्रेट करेंगे इसे आपको ज़्यादा पसंद होगा तो ज़्यादा डार सकते हैं आदी धनिया पॉर्भास धन्यादा कैसर कर ल़्यादा देंगे स्ट्ट्सरी dub का教 caterpillar तेंगे स्ट्सरी घ्यादा बन्यादा कि इस लोब्यादा referring बटर पीपर में पैख करेंगे बट्ष रासे वेकी, बटनमास्त हुआ प्याओट्स प्याज़ग बट्ष प्याज़ दो प्याज़। लुट्टो फल्क्स एठाग् तो मैटो, तो गाइज आपको एग रोल की रेसिपी कैसे लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताइए आप भी बना कर देखें बहुती टेस्टी बनेगा इस तरह से बनाएंगे तो आप अगर एक खाते होंगे तो इस तरह से बनागर देखेंगे और प्लीज वीडियो पसंद आया होगा तो सब्सक्राइब, शेर, लाइक कीजिए, खैंक्यू